ये रेसिपी मैं बना रही हूँ आज पूरे एक साल के बाद, उससे ज़्यादा ही हो गया है। हसबैंड की डिमांड पर बोल रहे थे कि एक साल, डेढ़ साल हो गया, सर्दियाँ निकलने को हैं पूरा। ये रेसिपी आप बिल्कुल भी तुमने नहीं बनाई है तो मैंने सोचा चलो बनाते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। तो यहाँ पर मैंने तीन कप चावल लिए और उसको आधा घंटे पहले भिगो दिया और अच्छे से देखिए वॉश कर लिया है। और एक बर्तन लिया, उस पानी डाल दिया उसके अंदर, जैसे अगर तीन कप चावल लिए हैं तो तिगना से चौगना पानी जाता है मतलब अप्रोक्सीमेट अगर बोलें तो ग्यारह, दस ग्यारह कप मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है, अंदाजे से कोई मेज़रमेंट करके नहीं डाला है। पानी को गर्म होने देते हैं, ढक के इसलिए करूँ ताकि जल्दी से पानी है ना हमारा गर्म हो जाए। तो कौन सी रेसिपी बना रहे हैं कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। यहाँ पर देखिए तेज़ पत्ता ले लिया, खड़े मसाले इसके अंदर डालेंगे ताकि फ्लेवरिंग अच्छी से आ जाए। तेज़ पत्ता, दालचीनी, काली मिर्ची, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, सारे जो भी खड़े मसाले हैं ना वो डाल देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर नमक डालेंगे। अब यहाँ पर बोलूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं, टेस्ट से थोड़ा सा ज़्यादा डालिए क्योंकि पानी की क्वांटिटी भी ज़्यादा है, इसी के अंदर चावल कुक होगा। तो थोड़ा सा हल्का सा तेज़ रख के आप यहाँ पे नमक डालिए। अब यहाँ पे सारे चावल हमने डाल दिए पानी अच्छे से बॉईल होने के बाद, है ना। अब इसको खुला ही पकने देंगे और फुल फ्लेम पे मैं ऐसे पकने दूँगी और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और चा एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि चावल आपको सिर्फ 80 से 90 परसेंट कुक करना है, पूरा नहीं। पूरा कुक कर दोगे तो फिर बाद में थोड़ा सा ज़्यादा कुक लगेगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा घी और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, ठीक है, आप ऑयल या घी ले लीजिए कुछ भी। और इसके अंदर वापस से डालते हैं हम खड़े मसाले, क्योंकि तड़के के लिए डालने वाले हैं दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जो मसाले मैंने चावल कुक करते टाइम डाले थे वही। एक से दो डेढ़ टेबल स्पून तकरीबन जिंजर गार्लिक ग्रीन चिली का पेस्ट ले लिया है, अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन का। इसे पका लेते हैं थोड़ी देर के लिए। डेढ़ से दो टेबल स्पून आप इसमें डाल सकते हो। प्याज कट करके यहाँ पे डाला है। अब इसे सौटे करेंगे थोड़ी देर, थोड़ा सा कुक हो जाए उतना। अब सब्जियाँ ले लिए भाई, सर्दियाँ हैं, सब्जियाँ तो भर भर के ही आती हैं ना अच्छी वाली। तो गोभी ले लिया, गाजर ले लिया, बीन्स ले लिया, मटर ले लिया और ब्रोकली ले लिया। सर्दियों में बनाने का रीज़न ये रहता है गाजर, गोभी और ये सब सीजनेबल मटर सब्जियाँ आती हैं ना तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। भाई गर्मियों में बन जाती है, ऐसा नहीं है। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, सोया चंक्स है ना उनको भी गला के रख रखा था, ये भी इसके अंदर डाल देंगे। अब केवल सब्जियों के अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर नमक डालने वाले हैं, क्योंकि चावल के अकॉर्डिंग हमने नमक वहाँ पर डाल दिया है। अब सब्जियों में हमें कितना चाहिए उस हिसाब से हम यहाँ पे नमक डालेंगे, ताकि हमारी ये सब्जियाँ भी है ना फटाफट से कुक हो जाएँ। उफ, ये छोटा वाला बर्तन ढक दिया। अब इसके आ, के अकॉर्डिंग यहाँ पे बर्तन ढक, इसको ढक के हम अपनी सब्जियाँ कुक होने देते हैं। अब तब तक हम देखिए हमारे चावल है ना चेक करते हैं कि चावल कुक हुए हैं या नहीं हुए। अब हमारे चावल है ना यहाँ कुक हो गए हैं, फटाफट से बनती है। देखो मैं सब्जियाँ काटने के अलावा अगर बोलूँगी ना आधा घंटे में मेरी ये बिरयानी बन गई थी। हैदराबादी दम बिरयानी हम यहाँ बना रहे हैं।
तो ये चावल हमारे कुक हुए, इसको निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन के अंदर, ठीक है। अगर आपकी बिरया, वो सब्जियाँ कुक हो गई हो, मसाले पड़ गए हो ना तो डायरेक्ट उधर डाल दीजिए और लेयरिंग कर दीजिए मतलब, और फिर अपना उसमें कवर करके पकने दीजिए। बट अभी टाइम है तो मैं दूसरे बर्तन के अंदर निकाल लेती हूँ हमारे ये चावल। हाँ, चावल लेते टाइम एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि चावल अच्छी क्वालिटी के लो, बिरयानी वाले भी आते हैं वो ले लीजिए। बिरयानी में एक्चुअली तले हुए प्याज पड़ते हैं, टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है, है ना। तो यहाँ पर प्याज को जैसे मैंने लंबा लंबा कट किया, आप गोल गोल रिंग जो साइज़ में करता है ना उस तरह से कट कर लीजिए, यानी गोल स्लाइसेस, और फिर एक एक अलग रिंग कर लीजिए, तो वो गोल गोल जो अच्छे दिखेंगे ना वो भी बहुत बढ़िया लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं ना उधर मेरी सब्जियाँ पक रही हैं, चावल मेरे कुक हो गए हैं, इधर अब मैं प्याज तल लेती हूँ। सारा काम एक साथ चल रहा है तो बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगता है। आ, मुझे तो वीडियो बनाना था इसलिए थोड़ा सा टाइम लगा। तो अब ये देखिए प्याज भी है ना हमारे तल गए हैं, अब सब्जियाँ हमारी कुक हो गई हैं, इसमें डाल देते हैं पनीर। चॉइस से कितना भी डाल दीजिए, ढाई सौ ग्राम, आधा किलो, जितना आपको चाहिए उस हिसाब से। स्किप भी कर सकते हो, ज़रूरी भी नहीं है, अपनी पसंद से सब्जी सारी चीज़ें डाल सकते हो। आपको यहाँ पे 400 ग्राम के समथिंग दही लेना है और एक table spoon red chilli powder, Kashmiri red chilli जिसमें तीखापन ना हो। अब बात करते हैं आप बिरयानी मसाले की। अगर आप घर पे पिसा हुआ बिरयानी मसाला डाल रहे हो तो फाइव टेबल स्पून डाल सकते हो। मार्केट का अगर बिरयानी मसाला डाल रहे हो तो कम डालिएगा, बहुत ज़्यादा थोड़ा तीखा लगता है और डिपेंड करता है ब्रांड टू ब्रांड मसाले पर। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ बता रही हूँ, थोड़ा तीखा ज़्यादा हो जाता है। फिर आधा चम्मच यहाँ पर डालना है हमें हल्दी पाउडर। हर ब्रांड में थोड़ा सा रहता है, जैसे अगर आप एम डी एच का लेते हो ना तो वो उसके मसालों में हल्का तीखापन रहता है, और एवरेस्ट का जो रहता है ना उसमें तीखापन थोड़ा सा कम रहता है। मुझे पर्सनली एवरेस्ट का ज़्यादा पसंद आता है मसाला, एम डी एच में बहुत ज़्यादा एक अलग से तीखापन रहता है। तो यहाँ पर प्याज डाल दिए हैं लच्छे वाले और थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है वन फोर्थ कप के करीब। थोड़ा सा अगर पुदीने की पत्तियाँ हो ना फ्रेश वो भी डाल दो, बहुत बढ़िया फ्लेवर लगता है। बिरयानी मसाले की रेसिपी भी अगर आप लोगों को चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा। बिरयानी मसा, बिरयानी मसाले की रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब ये देखिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर लेयरिंग कर रहे हैं। जो चावल है ना हमने कुक किए थे, जो कितने खिले खिले हैं ना, बढ़िया चावल हमारे बने हैं। केवल यहाँ पे एक लेयर बिछा देती हूँ और इसको ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। आप इसको मट, मिट्टी के बर्तन में भी पका सकते हो तो उसका भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, है ना। और यहाँ पे हरा धनिया डाल दिया। कुक होने के बाद हमें डालना होता है, बट मैंने पहले ही डाल दिया है। और जैसे यहाँ पे हमारे जयपुर में मिलता है या नाम भूल गई हूँ, घड़े में मिलती है बिरयानी यार उसका नाम मैं भूल गई हूँ। उसका एक ना घड़े में जब पकती है ना उसका फ्लेवर बहुत अच्छा सा आता है। थोड़े से प्याज यहाँ पर हम डाल दिए हैं, तले हुए वाले प्याज। अब क्या करेंगे, इसको या तो आप पैक कर दो अच्छे से, मैंने फॉइल पेपर लगा के फिर ढकने वाली हूँ। आप या तो आट, आटा जो होता है उसके, उससे पैक कर दो और बिल्कुल लो फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकने दो। जो असली फ्लेवर है ना वो उसी से आता है, तभी वो मज़ा आता है कि भाई हैदराबादी दम बिरयानी। रीज़न यही है कि इसको बिल्कुल कवर करके और ऐसे पकाते हैं ना, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे मैंने देखो इसको अच्छे से है ना फॉइल पेपर से इसे पैक कर रही हूँ, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। आटे से कर लो, मैंने सोचा यार कौन आटा लगाएगा लगाएगा इतनी देर में ना, मैंने चलो फॉइल पेपर से ही कर देते हैं। तो देखिए अब चेक करते हैं ना, हमारी बिरयानी पक गई है, मतलब बन के तैयार है। और ये देखिए हाँ ऊपर से आप थोड़ा सा और अगर कलर चाहिए और अट्रैक्टिव बनाना तो केसर घोल के थोड़ी सी चावलों के ऊपर हल्की हल्की सी केसर का पानी डाल दीजिए, तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। अब बारी आती है इसे सर्व करने की और खाने की। इसके साथ आप रायता भी बना सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। और भाई मेरे हसबैंड को तो बहुत पसंद आई। और आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा। जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.